exercise 3.3 का question number fourth subtract the 4a minus b minus ab plus 3 from the sum of 3a minus 5b plus 3ab and 2a plus 4b minus 5ab इस question में यह कह रहा है कि पहले आप sum निकालो इन दोनों का और जो आएगा उसमें से यह first polynomial minus करना तो sum निकालने का के लिए सबसे वहले लेखेंगे 3a minus 5b plus 3ab इसके निच्चे लेखेंगे third polynomial में 2a plus 4b minus 5ab plus करते वका sign change करने की जुरूत नहीं पढ़ती 3 plus 2 5a minus 5 plus का 4 minus 1b minus 5 plus 3 minus 2ab यह हमारे पास आगया add यानि plus कर दिया हमने sum आगया हमारे पास ठीक है अब इस sum में से यह first polynomial minus करना है पहला क्या है 4a 4a लिख दिया minus b minus b लिख दिया minus ab minus ab लिख दिया plus 3 यह लग है इसको लग लिखा हमने ठीक है like terms के नीचे like terms लिखी जाएंगी अब minus करना है minus के लिए हमें sin जिंज करना पड़ेगा यहाँ plus का sign है तो यहाँ minus का हो जाएगा यहाँ minus का sign है यहाँ पर हमारे पास plus का हो जाएगा यहाँ भी minus का sign है यहाँ plus का हो जाएगा मैनस 2 और प्लस 1 किदर होता है? मैनस 1 होता है, मैनस 3, जब साइन्स चेंज करते हो तो ये साइन्स को आपने बिल्कुल नहीं ध्यान देना, सब्ट्रेक्ट करते हैं वक्त, ठीक है? ये हमारे पास आंसर आगया, a-ab-3, ये हमारे पास आंसर आगया.